स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, HOWZAT app को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहाँ लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना cash।
Hello friends, good morning, सुप्रभात सबको। और morning update सेगमेंट है हमारा रोज की तरह, और इसमें खबरें तो रहती हैं काफ़ी ढेर सारी। और आज तो खास दिन है, आज क्वालिफायर वन है, दिल्ली और सीएसके के बीच में खेला जाएगा ये मुकाबला, और जिसका हर किसी को इंतजार था। आज पहला क्वालिफायर का दिन आ गया। शाम साढ़े सात बजे से मैच शुरू होगा इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग, और ये मैच होगा दुबई में। तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट मैच है दोनों ही टीमों के लिए, क्योंकि जहां सीएसके अपने पिछले तीनों मुकाबले हार कर आ रही है, वहीं दिल्ली भी अपना पिछला मुकाबला आरसीबी के हाथों गवा कर आ रही है। तो दोनों ही टीमें चाहेंगी कि आज अच्छा प्रदर्शन कर सीधे फाइनल में एंट्री मारी जाए। अब बात कर लेते हैं इसी मैच को लेकर गौतम गंभीर की एक बयान की। अब देखिए, सीएसके के प्लेइंग इलेवन पर लगातार चर्चा हो रही है कि क्या सुरेश रैना वापसी करेंगे आज क्वालिफायर में खेलने के लिए। तो गौतम गंभीर का कहना है कि सुरेश रैना की जगह रॉबिन उथप्पा ही अभी टीम में बेहतर है, रॉबिन उथप्पा को ही टीम में शामिल किया जाना चाहिए। वहीं डैनियल विटोरी का कहना है कि नहीं, बड़े मैच में सुरेश रैना की जगह तो बनती है। अब आगे बात कुछ और खबरों की करते हैं, और सबसे पहली खबर हम बात करते हैं उमरान मलिक की। उमरान मलिक इस गेंदबाज ने तीन ही मैच खेले इस आईपीएल में, लेकिन नाम बना लिया, और इसकी सबसे बड़ी वजह रही उनकी रफ्तार। जिस तरीके से उन्होंने डेढ़ सौ प्लस से गेंदबाजी की, एक सौ तिरपन की रफ्तार से उन्होंने गेंद डाली, तो वो इस आईपीएल सबसे तेज गेंद फेंकने वाले बॉलर बने और ओवरऑल सबसे तेज गेंद फेंकने वाले आईपीएल में इंडियन बॉलर भी बने। तो उनके लिए एक अच्छी खबर ये है कि वो आईपीएल खत्म होने के बाद भी यूएई में रुकेंगे और वो टीम इंडिया के नेट बॉलर के रूप में टीम इंडिया के साथ रहेंगे, और इसकी जानकारी एएनआई से मिली है। इसके अलावा क्रिकबज पर भी रिपोर्ट सामने आई है कि उमरान मलिक यूएई में टीम इंडिया के साथ रहेंगे। और ये भी कहना है कि देखिए, इससे टीम इंडिया को तो फ़ायदा होगा ही, क्योंकि टीम इंडिया की जो प्रैक्टिस है वो तेज़ गेंदबाजी पर वो बेहतर होगी। इसके साथ ही उमरान मलिक को भी ये फ़ायदा होगा कि वो Rohit Sharma, विराट कोहली जैसे दिग्गजों को नेट्स में गेंदबाजी करेंगे और काफ़ी कुछ सीखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं कुछ और खबरों की, और अब बात कर लेते हैं मुंबई इंडियंस टीम की। और मुंबई इंडियंस टीम IPL 2021 से बाहर हो गई है, प्लेऑफ की रेस से वो बाहर हो गए। और इसके बाद Rohit Sharma ने एक Emotional Message शेयर किया, टीम के लिए मैसेज शेयर किया, और उन्होंने एक वीडियो, गुड बाय वीडियो जो होता है, उसके साथ लिखा कि देखिए, जो 14 मैच इस सीजन में हुए वो हमारे लिए उतने बेहतर नहीं हुए, लेकिन इससे मुंबई इंडियंस टीम के वो पिछले 2-3 सालों के प्रदर्शन को नहीं भुलाया जाता, जब टीम ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था। तो उन्होंने कहा कि हमारी टीम ने बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रदर्शन किया और हमें इस चीज़ पर गर्व है। और देखिए, लाजमी है कि जिस तरीके से मुंबई इंडियंस ने प्रदर्शन किया है, लगातार दो बार उन्होंने आईपीएल जीता 2019 में और 20 पे और कमाल का प्रदर्शन, लेकिन इस साल वो प्लेऑफ में जगह नहीं बना पाए। अब आगे बात कर लेते हैं हम Suryakumar Yadav की। देखिए, Suryakumar Yadav ने जाते जाते IPL 2021 में कमाल का प्रदर्शन कर दिया, जो बयासी रन उन्होंने बनाए, उसकी बदौलत मुंबई की टीम एक वक्त पे लग रहा था कि शायद 200 नहीं पहुँच पाएगी, क्योंकि एक तरफ़ से सामने से विकेट गिरे जा रहे थे, लेकिन Surya ने वहाँ बयासी रन बनाए और टीम को बना, पहुँचाया 235 के स्कोर तक। और मैन ऑफ़ द मैच जो बने उस मुकाबले में वो बने ईशान किशन, लेकिन Suryakumar Yadav को ड्रेसिंग रूम में जाकर मैन ऑफ़ द मैच का अवार्ड मुंबई इंडियंस की टीम ने दिया। एक वीडियो सामने आया है जिसमें सचिन तेंदुलकर, महान सचिन तेंदुलकर बैच पहनाते हुए दिखाई दे रहे हैं Suryakumar Yadav को, और साथ ही उनको एक बड़ी ज़िम्मेदारी भी दी है। सचिन तेंदुलकर उस वीडियो में कह रहे हैं कि Surya, अब आपका मुंबई के साथ आपने इस सीज़न में जो अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन अब आपके कंधों पर World Cup की एक बड़ी ज़िम्मेदारी है, आपके लिए एक बड़ा रोल है, तो वहाँ पे अच्छा प्रदर्शन कीजिए। और Suryakumar Yadav से बहुत अच्छे प्रदर्शन की ज़रूरत है, टीम इंडिया को बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है और उम्मीद है ज़रूर वो अच्छा प्रदर्शन करेंगे। और आईपीएल के ख़त्म होते होते उन्होंने अपनी फॉर्म भी जो हासिल कर ली है। अब आगे बात करते हैं कुछ और खबरों की, और सभी टीमें अपना एक गुड बाय वीडियो शेयर कर रही है। इसमें एक सनराइजर्स हैदराबाद का भी गुड बाय वीडियो सामने आया और सनराइजर्स हैदराबाद ने जो वीडियो शेयर किया उसमें कहीं भी डेविड वार्नर दिखाई नहीं दिए, जिसको लेकर फैंस सोशल मीडिया पर गुस्सा हो गए और एक फैंस ने पूछा भी कि डेविड वार्नर इस वीडियो में क्यों नहीं है, तो डेविड वार्नर ने उसका रिप्लाई दिया कि मुझे पूछा तक नहीं गया। तो डेविड वार्नर की और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच जिस तरीके की खबरें आती रही इस सीजन में, वो फैंस के लिए बेहतर नहीं रही। और डेविड वार्नर ने जाते जाते गुड बाय भी किया अपनी टीम को, अपने फैंस को, और कहा कि देखिए जो उनका सफ़र रहा सनराइजर्स हैदराबाद के साथ वो बहुत बेहतरीन रहा। अब आगे बात कुछ और खबरों की, और खबरें ये हैं कि आरसीबी की कप्तानी आखिरी बार इस सीजन में विराट कोहली कर रहे हैं और अब चर्चा ये है कि अगले सीजन में आरसीबी का जो कप्तान है वो कौन बनेगा। तो इसको लेकर आशीष नेहरा का कहना है कि देखिए किसी और खिलाड़ी पे जाने से बेहतर है कि देवदत्त पडिक्कल के ऊपर दाव खेला जाए, क्योंकि देवदत्त पडिक्कल ने पिछले सीजन आरसीबी के लिए डेब्यू किया, वो उनका काफ़ी शानदार प्रदर्शन था। इस सीजन में उनका ठीक ठाक प्रदर्शन किया है, उन्होंने सेंचुरी भी लगाई इवन इस सीजन। तो तो उन्हें लगता है कि आरसीबी के लिए देवदत्त पडिक्कल एक फ्यूचर एसेट साबित होंगे, क्योंकि वो अभी यंग हैं और अच्छे बल्लेबाज तो हैं ही, लेकिन फ्यूचर में एक अच्छा कप्तान भी साबित हो सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम वुमेन्स टीम की। देखिए कल शिखा पांडे, हमारी भारतीय तेज गेंदबाज, उन्होंने मतलब एक ऐसी गेंद डाली जिसे बॉल ऑफ द सेंचुरी का वुमेन्स क्रिकेट में नाम दिया जा रहा है। काफ़ी चर्चा है इस गेंद की, अगर अभी तक आपने ये गेंद नहीं देखी है किस तरीके से ये कांटा पलट कर अंदर गई और बैटर को आउट कर गई, तो आप ज़रूर ये वीडियो देखिए। और कमाल की गेंद थी और बॉल ऑफ द सेंचुरी कहा जा रहा है क्योंकि ये इतनी शानदार गेंद थी। अब बात कर लेते हैं वुमेंस मैच की ही, और कल दूसरा टी ट्वेंटी मैच हुआ, तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज़ थी। तो पहला जो मैच था वो तो बरसात की वजह से धुल गया। दूसरे मैच में टीम इंडिया हार गई। इसके बाद कप्तान हरमनप्रीत कौर का कहना है कि जिस तरीके से मैकग्रा ने बल्लेबाजी की और जिस तरीके से तालिया मैग्रा बल्लेबाजी कर रही थी वो दिखाता है कि वो वुमेंस बिग बैश में किस तरीके का एक्सपीरियंस हासिल कर चुकी है। यानी कि जब मैग्रा बैटिंग कर रही थी तो झलक रहा था कि उनके पास कॉन्फिडेंस है। तो हरमनप्रीत कौर का भी यही कहना है कि जब वुमेंस आईपीएल होगा तो उससे क्या होगा कि जो युवा खिलाड़ी निकल कर आते हैं वो सीधे इंटरनेशनल क्रिकेट पर आएंगे तो दबाव महसूस नहीं होगा, वो अपने आप को ग्रूम कर सकते हैं आईपीएल में। और उन्होंने कहा कि आईपीएल की जो ज़रूरत है वुमेंस क्रिकेट के लिए काफ़ी है, क्योंकि इससे जो हमारा क्रिकेट है वो फ्यूचर में और ज़्यादा बेहतर होगा। तो वुमेंस क्रिकेट की ही बात कर लेते हैं तो आज तीसरा मुकाबला भी आज ही खेला जाएगा। इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग एक बजकर चालीस मिनट पर यह मैच शुरू होगा और तीसरा मुकाबला है। अब शायद ये टीम इंडिया जो ये सीरीज़ है वो तो नहीं जीत पाएगी, लेकिन चाहेगी कि एटलीस्ट इसे बराबर किया जाए। इस दौरे में उम्मीद थी कि हम वनडे हारे दो एक से, टेस्ट जो मैच था वो ड्रॉ हो गया, लेकिन टी ट्वेंटी सीरीज़ तो जीत जाएंगे, लेकिन अब T twenty series team India नहीं जीत सकती, तो चाहेंगे कि ये मैच जीतकर इसे ड्रॉ किया जाए सीरीज़ को। अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान क्रिकेट की, और पाकिस्तान क्रिकेट के लिए जो टीम है World Cup के लिए उसमें बदलाव हुए थे तीन पहले, लेकिन अब एक और नया बदलाव है। अब बदलाव ये है कि शोएब मकसूद जिनके बैक में इंजरी थी और स्कैन में हमारा इनका स्कैन हुआ और वो फिट नहीं घोषित हुए, जिसके बदले अनुभवी शोएब मलिक को टीम में एंट्री दे दी गई है और शोएब मलिक अब टीम के साथ World Cup खेलने यूएई जाएंगे। तो ये पाकिस्तान क्रिकेट से अपडेट थी। अब बात करते हैं एशेज़ की। एशेज़ के लिए इंग्लैंड आज अपनी टीम अनाउंस कर सकता है और इसको लेकर भी तरह तरह के बयान आ रहे हैं। एशेज़ काफ़ी पीछे चर्चा में भी है, क्योंकि जो रूट को लेकर जिस तरीके से टिम पेन ने कहा था कि जो रूट नहीं भी खेलने आते हैं एशेज़ तो भी एशेज़ जारी रहेगा। और अब माइकल वॉन, इंग्लैंड के पूर्व कप्तान, उनका बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि उन्हें लगता है, यानी कि माइकल वॉन को लगता है कि इंग्लैंड की टीम ऑस्ट्रेलिया में जाकर ये एशेज़ सीरीज़ पाँच जीरो से भी गंवा सकती है। माइकल वॉन ने कहा कि इंग्लैंड ऐसी टीम है जो किसी टीम के खिलाफ जीत सकती है तो किसी भी टीम के खिलाफ हार भी सकती है। और उन्होंने कहा कि देखिए मुश्किल दौरा होगा, लेकिन वो चाहेंगे कि इंग्लैंड अच्छा प्रदर्शन करे। तो दोस्तों ये सारी खबरें मैंने आपको बताई और आज तो दो बड़े मुकाबले भी हैं। एक तो हमारा क्वालिफायर वन है जो वो शाम को खेला जाएगा साढ़े सात बजे, और दिन में मैच है हमारी वुमेंस टीम का, तो महिला टीम को सपोर्ट करिए। और HOWZAT app है आपके लिए, फर्स्ट गेम फ्री है। अगर अभी तक आपने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट ऐप को डाउनलोड कीजिए और अपनी टीम बनाइए, और डाउनलोड कर लिया है तो फटाफट अपनी टीम बनाइए, ग्यारह खिलाड़ी चुनिए और ढेर सारे प्राइज़ जीतिए, क्योंकि आईपीएल का देखिए अब कुल चार मुकाबले बच गए हैं, लेकिन उसके बाद World Cup है। आज वुमेंस टीम का मैच भी है, तो मौके छोड़िए मत, मौके को भुनाइए, उसका फ़ायदा उठाइए। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब भी कीजिए। और अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कर लीजिए।
स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, HOWZAT app को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहां लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना कैश।